नमस्कार साथियों मेरा नाम है गोपाल राजगुरु और स्वागत करता हूँ आप सबका राजगुरु गुरुकुल के सी यूटूब चैनल पे साथियों जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं जो अपकमिंग वेकेंस्य नाम है याफिय। चैनल पे करेंगंचे तो. और उस जो बेसिक साइंस है दोस्तों उस बेसिक साइंस में एक चेप्टर है इलेक्ट्रिसिटी लगबक प्रिवियस यर के सारे जो पीपर है उनमें लगबक दो होच्चन जो है दोस्तों इलेक्ट्रिसिटी से आए तो आज जो हम चेप्टर पढ़ने वाले उस चेप्टर का नाम है इलेक्ट्रिसिटी तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं हम आज इलेक्ट्रिसिटी इलेक्ट्रिसिटी बोले तो दोस्तों विद्धुत अब सबसे पहले दोस्तों विद्धुत क्या होती है इसके पहले हमको विद्धुत धारा पता करना पड़ेगा तो विद्धुत धार बात करते हैं दोस्तों विद्धुद्धारा की तो विद्धुद्धारा क्या होती है आवेश प्रवा की दर यानि आवेश के निश्चित दिशा में प्रवा की दर को विद्धुद्धारा गते हैं विद्धुद्धारा कलाती है विद्धुद्धारा कहते है विद्धुद्धारा क्या होती है दोस्तों कि आवेश के एक निश्चित दिशा में प्रवा की दर को विद्धुद्धारा कहते है दोस्तों तो धारा बराबर से क्या होता है दोस्तों धारा धारा बराबर से होता ह ग्रार बराबरश से होता है दोस्तो आवेश बटे समय जो धारा इसा के दोस्तो निर्ण भाईंता है। धारा को कायम मापते हैं दोस्तों एंपियर में मापते हैं और आवेश को मापते हैं दोस्तों कुलाम में धारा को मापते हैं एंपियर में आवेश को मापते हैं कुलाम में और समय को मापते हैं दोस्तों सेकंड में तो हम कह सकते हैं दोस्तों कि एक एंपियर जो होता है एक विद्धुद्धारा सबसे पहले दोस्तों देखो विद्धुद्धारा विद्धुद्धारा क्या है तो आवेश के एक निश्चित दिशा में प्रवा की दर विद्धुद्धारा कलाती है और धारा बराबसे क्या होता है आवेश बटे समय होता है धारा को जो मात्रक है दोस्तो एंपियर है आविश का मात्रक कुलाम है और समय का मात्रक सेकंड है एंपियर का जो सिंबॉल होता है दोस्तो ए कुलाम का क्यू और सेकंड का यस यानि एक एंपियर जो होता है एक कुलाम बटे एक सेकंड के बराबर होता है इसके बाद दोस्तो बात करते है पर्मानू की पर्मानू या इटम इसको इटम कहते है दोस्तो पर्मानू पर्मानू क्या होता है दोस्तो किसी पदार्थ का वह कन किसी पदार्थ का वह कन जिसको और अधिक विवाजित नहीं किया जासकता उसको कहते हैं दोस्तो परमानू बात करते हैं दोस्तो परमानू या एटम तो किसी पदार्थ का वह चोटे से चोटा कः जिसको और अधिक विवाजित नहीं किया जा सकता उसको कहते हैं दोस्तो पर्मानू और पर्मानू दोस्तों अब देखते हैं पर्मानू का इस्ट्रक्चर जा कई शो टाइब होता है परमानु है दोस्तो ये परमानु का इस्ट्रक्चर इस परमानु के अंदर क्या होता है दोस्तो एक नाभिक होता है ये जो है दोस्तो ये परमानु का क्या है नाभिक है परवानू का ये नाभिक है दोस्तो इस नाभिक के अंदर दोस्तो एक जो कन होता है उसको कहते है प्रोटान और दूसरा जो कन होता है उसको कहते है न्यूट्रोन और दोस्तो परवानू के बाहर एक कक्छा है इस कक्छा में जो होता है दोस्तो इलेक्ट्रोन जो होता है ये प्रोटोन होता है दोस्तो इस प्रोटोन पे जो आवेश या चार्ज चार्ज को आवेश कहते है दोस्तो यह जो आवेश होता है प्रोटोन पे वो होता है एक आवेश जो होता है दोस्तो यह प्लस में होता है और यह कितना होता है दोस्तो 1.6 गुनित 10 की गात माइनस 19 कुलाम जो प्रोटान पे आवेश होता है दोस्तो वो कितना होता है प्लस में होता है 1.6 गुनी 10 की गात माइनस 19 कुलाम और दोस्तो जो इलेक्ट्रोन होता है इलेक्ट्रोन पे जो चार्ज होता है दोस्तो इलेक्ट्रोन का जो चार्ज होता है इलेक्ट्रोन पे वो होता है माइनस एक दसमलो छे गुनी दसकी गहात माइनस उन्निस कुलाम प्रोट्रोन पे जो आवेश होगा वो पॉजिटिव होगा और इलेक्ट्रोन पे जो होगा वो नेगेटिव होगा और जो ग utan कोुई आवेश को नई होता इस पर जो आवेश होता है इस पे जो आवेश होता है 1.6 उन्हें 10 की गात माइनस 19 कुलाम के बराबर होता है और इलेक्ट्रोन पे जो आवेश होता है 1.6 उन्हें 10 की गात माइनस 19 कुलाम होता है लेकिन यह माइनस में होता है दोस्तों और न्यूट्रॉन का इसा होता है उदासीन होता है इस पे कोई आवेश नहीं होता है अब दोस्तों जो प्रोटॉन होता है प्रोटॉन और इलेक्टॉन प्रोटॉन और जो इलेक्टॉन है दोस्तों इनका जो भार होता है ये बराबर होता है प्रोटॉन को जो भार होता है व समान आवेश क्या करते हैं दोस्तों एक दूसरे को प्रतिकर्शित करते हैं समान आवेश है तो क्या करेंगी दोस्तों प्रतिकर्शित समान आवेश एक दूसरे को प्रतिकर्शित करते हैं दोस्तों और और समान आवेश और समानाविश कैसे करते हैं दोस्तो आकरशित करते हैं समानाविश एक दूसरे को प्रतिकरशित करते हैं दोस्तो और समानाविश एक दूसरे को आकरशित करते हैं मानलो दोस्तों अगर यह negative charge है और दूसरा भी negative charge है तो एक दूसरे को दोस्तों क्या करेंगे प्रतिकरशित करेंगे यह अगर positive है और दूसरा भी positive है तो ए भी क्या करेंगे दोस्तों प्रतिकरशित करेंगे लेकिन इसमें से अगर एक positive है और दूसरा negative है तो यह क्या करेंगे कि दोस्तों एक दूसरे को कर रहेंगे संभानाविश क्या होते दोस्तों एक दूसरे को प्रतिकरशित करते हैं और संभानाविश एक दूसरे को आकर नेगिटिव इसमें से कोई भी चार्ज नहीं होता इसलिए न्यूट्रोन क्या करेगा दोस्तों ना तो आकर्षित करेगा और ना ही प्रतिकर्षित करेगा अभी दोस्तों बात करते हैं ना भी किया बल की एक strong force है दूसरी बात करें तो यह कैसा है दोस्तों यह आकर्शन प्रकृति का बल है आकर्शन प्रकृति का बल है दोस्तों नाभी की अबल कैसा है एक strong force है दूसरा यह आकर्शन प्रकृति का बल है तिसरे नमबर पर बात करें दोस्तों तो यह अल्प दूरी में लगने वाला बल है यानि कि यह कम दूरी पर लगता है दोस्तों अल्प दूरी अल्प दूरी में लगने वाला बल चबते नमबर की बात करें दोस्तों तो यह आवेश पर निर्भर नहीं करता और पाच्वे नमबर की अगर बात करें दोस्तों तो यह कैसा है यह प्रकृती में सभी बलों में सबसे प्रबल बल है प्रकृती में सभी बलों में सबसे प्रबल बल है दोस्तों बात करें दोस्तों नाभी की अबल की तो नाभी की अबल जो दोस्तों एक कैसा बल है यह प्रबल बल है यानि एक श्ट्रॉंग फोर्स है यह नाभी की अबल कैसा है दोस्तों एक आकरशन प्रकृती का बल है और दूसरा क्या है दोस्तों ये नाभी के अबल जो होता है ये अलपदूरी में लगने वाला बल है और ये आवेश पर निरबर नहीं करता और प्रक्रती में सभी वलों में जो सबसे प्रबल बल है दोस्तों वो कुन सा है नाभी के अबल है इसके बाद बात करते हैं दोस्तों कि नाभी के आकार को नाभिक के आकार को जो दोस्तों मापते हैं वो फर्मी मेटर में मापते हैं नाभिक के आकार को मापने के लिए जो दोस्तों काई का यूज करते हैं फर्मी मेटर का यूज करते हैं नाभिक के आकार को फर्मी मेटर में मापते हैं नाभिक के आकार को दोस्तों काय में मापते हैं तो फर्मी मिटर में मापते हैं और एक फर्मी मिटर जो होता है दोस्तों ये 10 की घात माइनस 15 मिटर के बराबर होता है नाभिक के आकार को दोस्तों फर्मी मिटर में मापते हैं और एक फर्मी मिटर जो होता है दसकी घात माइनस 15 मिटर के बराबर होता है उसके बाद दोस्तों जो पर्मानु का आकार है पर्मानु का आकार पर्मानु का आकार जो दोस्तों इसको मापते हैं इंगेश्ट्रों में इंगेश्ट्रों पर्मानु के आकार को दोस्तों इंगेश्ट्रों में मापते हैं इंगेश्ट्रों और यह जो होता है दोस्तों पर्मानु के आकार को परमानु के आकार गो एंगे स्ट्रोन एंगे स्ट्रोन परमानु को आकार जो दोस्तो परमानु के आकार को एंगे श्ट्रॉम में मापते हैं दोस्तों एंगे श्ट्रॉम में मापते हैं प्रवानु का आकार और एक एंगे श्ट्रॉम बराबर से 10 की घात माइनस 10 मिटर के बराबर होता है सबसे बहले बात करते दोस्तो नाभική एक एक आल जो है दूस्तो परवानू के नाभिक की, जो नाभिक होता है दोस्तो नाभिक के आकार को फर्मे मिटर में मापते हैं और एक फर्मी मिटर बड़ाबर से 10 की गात माइनस 15 मिटर के बड़ाबर होता है उसके बाद बात करें दोस्तों पर्मानू के आकार की तो पर्मानू के आकार को एंगेश्ट्रॉन में वापते हैं दोस्तों और एक एंगेश्ट्रॉन जो होता है दस की गात माइनस 10 मिटर के बराबर होता है देख लीजे दोस्तों एक बार इसको स्क्रिंट्रोट ले लिए आप अब जो बात करेंगे दोस्तों हम एक खोज के बारे में बात करेंगे कि यानि प्रोटान न्यूट्रोण के खोज किसने कि की तो सबसे पहले डालेंगे आप यहां खोज तो दोस्तो खोज किस ने की तो सबसे पहले डालते हैं दोस्तो इलेक्ट्रोन की खोज उसने की दोस्तों उसका नाम है जेजे थॉंसन कि इलेक्टेरों की कोच त obs matters नेजी उसके बाद दोस्तो प्रोटोण है प्रोटोन प्रोटोण की कोच किसदी की दोस्तो गौल्ड इस्टिन गौल्ड इस्टिन या रदर फ्रॉड इलेक्ट्रोन की खोच किसने की दोस्तो जेजे थामसन ने और प्रोटोन की खोच गोल्डेश्टिन या रदरफोट इसमें दोस्तो दो नाम इसलिए क्योंकि दोस्तो जो प्रोटोन की खोच की थी प्रोटोन की खोच तो गोल्डेश्टिन ने की थी दोस्तो खोच किस नहीं की थी गोल्डेश्टिन ने लेकिन जो प्रोटोन नाम दिया वो दिया रदर फोट में अगर ऑप्शन में दोस्तों गोल्डेश्टिन नहीं है तब हम रदर फोट टिक करेंगे अगर ऑप्शन में गोल्डेश्टिन है तो हम गोल्डेश्टिन को टिक करेंगे यानि प्रोटॉन की जो खोज की थी वो गोल्ड इस्टिन ने की थी और जो नाम दिया था वो रदर फोड ने दिया था इलेक्टॉन की खोज जेजे थामसन प्रोटॉन की खोज गोल्ड इस्टिन या रदर फोड उसके बाद न्यूट्रोन न्यूट्रोन की खोच की थी दोस्तो चैडविक ने जैम्स चैडविक न्यूट्रोन की खोच किस ने की दोस्तो तो जैम्स चैडविक ने उसके बाद बात करते हैं दोस्तो परवानू के नाभिक की तो नाभिक की जो खोज की थी दोस्तो ये रदर फोड ने की नाभिक की खोज रदर फोड और बात करें दोस्तो पर्मानू तो पर्मानू की खोज किस ने की दोस्तो तो ये की थी जॉन डॉल्टन सबसे पहले देखें दोस्तों खोज-खोज में यानि जो इलेक्ट्रोन है इलेक्ट्रोन की खोज की जेजे थामसन ने प्रोट्रोन की खोज की गोल्डेश्टिन ने की थी लेकिन जो प्रोट्रोन नाम दिया था वो रदरफोड ने दिया था Neutron के खोज, Gem Steadwick और Nabic के खोज, खिसने की दोस्तो अर परमानू के खोज, खिसने की दोस्तो तो जौन डॉल्टन ने परमानू की खोज की थी और दोस्तो, एक और किसी बंधी हुई अवस्था के लिए जो कुल उरजा रहती है दोस्तों वो हमेशा नेगेटिव रहती है एक पॉइंट डालेंगे दोस्तों आप यहां किसी बंधी हुई अवस्ता के लिए कुल उर्जा जो होती है नेगेटिव होती है किसी बंधी हुई अवस्ता के लिए कुल उर्जा हमेशा जिनात्मक होती है इस बात का मतलब क्या है दोस्तों देखिए दोस्तों यह क्या होता है दोस्तों यह पर्मानू है पर्मानू में नाभिक होता है दोस्तों इसमें प्रोटोन और न्यूट्रोन होता है यानि यह जो एलेक्ट्रॉन है दोस्तों यह इसी इलेक्ट्रोन की जो उर्जा रहेगी दोस्तों हमेशा कैसे रहेगी नेगेटिव रहेगी यानि कि किसी बंधी हुई अवस्था के लिए जो कुल उर्जा रहती है दोस्तो नेगिटिव रहती है ऐसे ही दोस्तो जो प्रत्वी होती है दोस्तो सूर्या का चक्कर लगाती है तो प्रत्वी कि जो कुल उर्जा रहेगी कैसी रहेगी दोस्तो रिनात्मक रहेगी अब बात करते हैं दोस्तों कि मूलभूतकन क्या होते हैं तो मूलभूतकन बोले तो दोस्तों वहकन जिसको और अधिक विभाजित नहीं किया जा सकता उसको मूलभूतकन करते हैं यानि ये दोस्तों मूलभूतकन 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 दोस्तो वहागन जिसको और अधिक विभाजित नहीं किया जा सकता इसको क्या कहते है दोस्तो मूलभूतकन तो जो दोस्तो इलेक्ट्रोन है इलेक्ट्रोन क्या है दोस्तो एक मूलभूतकन है मूलभूत कन दोस्तो तो जो इलेक्ट्रोन है दोस्तो एक मूलभूत कन है क्योंकि इस इलेक्ट्रोन को और अधिक विभाजित नहीं किया जा सकता लेकिन जो प्रोटोन और न्यूट्रोन है यह मूलभूत कन नहीं है कि अथे कि फो फ्रोटान ग्रोल्ग दोस्तों ये क्या है मुलभुथ्कन नहीं है well इलेक्ट्रोन जो है दोस्तों एक मूलभूत कन नहीं है क्योंकि दोस्तों प्रोटन और न्यूट्रोन को जो होता है दोस्तों कॉर्कस में विबाजित किया जा सकता है सबसे पहले देख़ों दोस्तों क्या है मूलभूतकन मूले तो ऐसे कन जिनको और अधीक विभाजित नहीं किया अजा सकता उनको मूलभूतकन करते हैं तो जो इलेक्ट्रोन ने दोस्तो एक मूलभूतकन है नहीं किया जा सकता लेकिन जो proton और neutron है दोस्तों यह मुलभूत कन नहीं है क्योंकि proton और neutron को जो विवाजित करेंगी दोस्तों यह quarkus में तूट जाएंगे इसके बाद बात करते हैं दोस्तों मुक्त electron की मुक्त electron मुक्त electron क्या होते है दोस्तों तो सबसे पहले देखिए दोस्तो यह क्या है पर्मानू और यह पर्मानू क्या है दोस्तो पर्मानू के अंदर नाभिक नाभिक में क्या होता है दोस्तो प्रोटोन और न्यूट्रोन होता है और इलेक्ट्रोन इस नाभिक के बाहर चक्कर लगाता है जब क्या है दोस्तो इस परमानु का जो इलेक्ट्रोन है दोस्तों इसको अगर हम दोस्तों बहार से अगर कोई तापिय उर्जा देते हैं तो इसका इलेक्ट्रोन इस परमानु से बहार आ जाता है और मुक्त अवस्था में होता है तो इसी को क्या बुलते हैं दोस्तों मुक्त इलेक्ट्रोन यानि ज को क्या कहते हैं दोस्तों मुक्त इलेक्ट्रोन करते हैं अब बात करते हैं दोस्तों सुचालक सुचालक बोले तो कंडेक्टर सुचालक जो होता है दोस्तों सुचालकों में मुक्त इलेक्ट्रोनो की शंक्या अर्बोगर्बोगों में होती है मनुष्यआ का सरीर और इसके बाद दोस्तो आसूत जल जिसको प्यॉर वाटर कहते हैं दोस्तो ये सभी कैसे हैं सुचालक है सुचालक बुले तो जिसमें मुक्त इलेक्ट्रानों की संक्या अर्वो खर्वो में होती है वे सभी क्या कहलाते हैं सुचालक कहलाते हैं सुचालक जो होती है दोस्तों सभी धातों सुचालक होती है मनुष्य का सरीर में सुचालक है और आसूद जल्वी सुचालक है क्योंकि इसमें मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या होती है उसके बाद बात करें दोस्तों कुचालक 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 में क्या होता है दोस्तों इसमें सुनने होती है कुचालक कुचालक में क्या होता है दोस्तों मुक्त इलेक्ट्रोनों की संक्या सुनने होती है इसके जो उधार हैं दोस्तों कुचालक के यह है लकड़ी लकड़ी पेपर लकड़ी पेपर साधा पानी ये सब क्या है दोस्तो कुचालग है क्योंकि इसमें दोस्तो जो इलेक्ट्रोन होते हैं मुक्त इलेक्ट्रोन इनके संक्या सुनने होती है सुचालग कुचालग और इसके बाद दोस्तो जो आते हैं अर्धचालग अरदस जालक जो होते हैं दोस्तों इसमें मुक्त इलेक्ट्रोनिक संक्या बहुत कम मात्रा में होती है अरदस जालक की बात करें दोस्तों तो अरदस जालकों में मुक्त इलेक्ट्रोनिक संक्या बहुत कम मात्रा में होती है जैसे सिलिकॉन और जर्मनियम सिलिकोन और जर्मनियम क्या है दोस्तों ये अर्ध चाल लगए क्योंकि किसमें मुक्त इलेक्ट्रोनों की संक्या बहुत कम मात्रा में होती है सबसे पहले देखेंगे दोस्तों कि सुचालक क्या होते है सुचालकों में जो होती है दोस्तो मुक्टए लेक्ट्रोणों की संक्या अर्भो कर्भो में होती है जैसे सभी धातु ये होगए मनुष्य का सरीर, आसुचल, ये क्या है सुचालक है जिससे मतलब करणट होगा जो दोस्तो इस से पास करेगा उसके बाद कुछालक, कुछालक जो होगा दोस्तों इसमें मुक्त इलेक्ट्रोनों की संक्या सुनने होती है जैसे लकडी, पेपर, साधा पानी, इनसे दोस्तों करेंट पास नहीं होता ये क्या है दोस्तों कुछालक है और अर्धचालक जो होते हैं उसमें मुक्टल इलेक्ट्रोनों की संक्या बहुत कम मात्रा में होती हैं यह क्या है दोस्तों अर्धचालक है अब दोस्तों कुछ वन लाइनर कोच्चन है आप उनको नोट डाउन कर लीजेगा बहुत बार कोच्चन मतलब एक्जाम में आते हैं सबसे अधिक चालक धातू सबसे अधिक चालक धातू कुण सी होती है दोस्तों तो यह होती है दोस्तों सबसे अधिक चालक कुण होता है दोस्तों तो चांदी होती है चांदी या सिल्वर जो है दोस्तों यह सबसे अधिक चालक होता है उसके बाद दोस्तों सबसे आगात वर्धनिया सबसे अधिक चालक दातु कुंसी है दोस्तो चांदी है सबसे अधिक आगात वर्धनिया दातु कुंसी है दोस्तो आगात वर्धनिया बोले तो मैलेबल कहते हैं दोस्तो इंगलिश में इसको सबसे अधिक आगात वर्दनिया धातु ये जो होती है दोस्तो ये सोना होती है सबसे अधिक आगात वर्दनिया धातु कुनसी है दोस्तो गोल्ड या सोना उसके बाद दोस्तो सबसे तन्य धातु सबसे तन्य धातु बात करें दोस्तों सबसे तन्य धातु की तो ये भी क्या है दोस्तों सबसे तन्य धातु जो है दोस्तों ये भी क्या है सूना ही है सबसे अधिक चालग धातु कुनसे दोस्तों तो चांदी है सबसे अधिक आगात वर्दन धातु सूना है सबसे अधिक तन्य दातु जो होती है दोस्तो ये भी सुना होती है सबसे अधिक तन्य दातु है जो दोस्तो ये क्या है ये भी सुना है उसके बाद दोस्तो सबसे सबसे कम घनतो वाली दातु सबसे कम घनतो वाल दातु जो होती है दोस्तो ये होती है लिथियम सबसे कम घनतोवाल दातू कुन सी है दोस्तो लिथियम है सबसे अधिक घनतोवाल दातू बात करें दोस्तो सबसे अधिक घनतोवाल दातू की तो ये दोस्तो ये जो होती है सबसे अधिक घनतोवाल दातू ओस्मियम होती है दोस्तो सबसे अधिक गरतवाल दातु कुन सी है ओस्मियम है और सबसे भारी दातु सबसे भारी दातु भी दोस्तो कुन सी है ओस्मियम है देखिए दोस्तो तो सबसे अधिक चालक दातु कुन सी है दोस्तों तो सबसे अधिक चालक दातु जो होती है चांदी होती है सिल्वर सबसे अधिक आगात वर दिन दातु यानि सबसे अधिक मेलेबल दातु कुनसी है दोस्तों सोना है यानि कि इस पर अगर हम जोसे इसको पीट-पीट कर दोस्तों इसकी पतली चादर है बनाए जा सक बदोस्तोब करें विधुत विभव या विवांतर विद्धुत विभव या इसी को बूलते हैं दोस्तो विभवांतर कि बात करें दोस्तो विभवांतर की तो विभवांतर बराबर से होता है कार्य बटे आवेश का मातरक जूल होता है और आवेश का मातरक कुलाम होता है तो हम कह सकते हैं दोस्तों कि एक ओल्ट बराबर से एक जूल बटे एक कुलाम के बराबर है यानि एक ओल्ट का मान जो होगा ओ एक जूल बटे एक कुलाम के बराबर होगा अब दोस्तों यह जो है यह बड़ा important फर्मूला है यहां से बहुत सारे कोच्चन दोस्तों एक्जाम में आते हैं जैसे कोच्चन नंबर पहला यदी यदी दस्की घात तीन कुलाम दस्की घात तीन कुलाम आवेश को यदी दस्की घात तीन कुलाम आवेश को एक बिंदू से देखे दोस्तो जो कोच्चन दिया है वो क्या है यदि 10 की घाथ 3 कुला मावेश को एक बिंदू से दूसरे बिंदू तक ले जाने में 50 जूल कारे करना पड़ा तो विवाव अंतर ग्याद कीजिए तो जब भी जोस्तो इस ट्राइब का कोच्चन आएगा उसमें सबसे पहले हमको देखना होगा कि हमको दिया क्या है इस कोच्चन को हल करने के पहले हम दोस्तो देखेंगे कि इस प्रश्ण में हमारे पास दिया क्या क्या है तो यह दिया है दोस्तो आवेश जो दिया है दोस्तो यह कितना दिया है 10 की घाथ 3 कुला म को हम लिख सकते हैं दोस्तो 1000 कुल अगर दोस्तों हमारे पास आवेश भी दिया है कार्य भी दिया है तो हम इससे विबावांतर आसाली से निकाल सकते हैं दोस्तों यह देखिए दोस्तों यह क्या है वी बराबरी से क्या होता है दोस्तों वी विबावांतर बराबरी से कार्य बटे आवेश कार्य का मतलत यह भीजार है इस एम दुस्तों इसको काट देंगे तो यह कर जायेगा दुस्तों 1 बटी 702 के ब़लावर कर जा जाएगा एक पक्ते給 उप់ है कि आप एक बाती बीस और इस एक बटी दोस्तों क्या है विद्धुत विव विद्धुत विव इसी को बोलते है दोस्तों विवांतर विवांतर बराबर से क्या होता है कार्य बटे आवेश तो विवांतर का जो मातरक होता है दोस्तों वो ओल्ट होता है कार्य का मातरक जूल होता है और आवेश का मातरक कुलाम होता यदि हमारे पास अगर कोच्चन एकजाम में इस टाइब का आएगा दोस्तो इसमें दोस्तो तीन चीज़े है विवाउंतर, कार्य और आवेश इसमें से हमको दो चीज़े दी रहेगी इसमें से तिसरी चीज़ हमको निकारना पड़ेगा तो यहाँ जो प्रश्ण है दोस्तो इस प्रश्ण में हमारे पास जो दिया है दोस्तो कार्य दिया है और आवेश दिया है विभा उंतर हमको निकालना है यहाँ दिया है दोस्तों यदि 10 कि आथ 3 कुलाम आवेश को एक बिंदो से दुसरे बिंदो तक जाने में 50 जूल कार्य करना पड़ता है तो विभा अंतर ग्यात किज़े हमारे बास आवेश दिया है दोस्तों 10 कि आथ 3 इसको लिख सकते है दोस्तो 1,000 कुलाम और कार्य दिया है पचार जूल विभाउंतर बराबर से होता है कार्य बटे आवेश तो विभाउंतर की जगा दोस्तो एक कार्य की जगा हम लिख देंगे दोस्तो पचार जूल और आवेश की जगा एक हजार कुलाम जब इसको हम काटेंगे तो इसका जो आंसर आएगा दोस् कि अअँ स्भोड़ और बूल सुपट सुपटिए baixo जाओ को अवगा है कि अभूड़क लेड़ों कि अगया है कि अगया कि अगया है कि अभूजर आज़ सेने इड़ों कि अवगल देखिए दोस्तो यहां क्या दिया है दोस्तो प्रशन नंबर सेकंड इसमें दिया है पांच कुलाम के आवेश को एक बिंदू से दूसरे बिंदू दक ले जाने में कितना कार्या करना पड़ेगा यदि दोनों बिंदू के बिच विभाव अंतर 10 होल्ट है जब भी दोस्तो इस टाइप का प्रशन आता है तो हमको देखना होता है कि हमारे पास दिया क्या है और हमको निकालना क्या है तो सबसे पहले देखिए दोस्तो इसमें दिया क्या है हमारे पास इसमें जो दिया है दोस्तो ये दिया है आवेश आवेश जो दिया है दोस्तो एक इत्ता दिया है पांच कुलाम उसके बाद दोस्तो दूसरी चीज जो हमारे को दिया है विभावा अंतर विभावा अंतर दिया है दोस्तो ये दस ओल्ट का दिया है आवेश दिया है जो दोस्तों यह 5 कुलाम का विभाव अंतर दिया है दस उल्ट का और हमको इसमें निकालना क्या है दोस्तों इसमें हमको निकालना है दोस्तों W यानि कारे कारे हमको निकालना है तो दोस्तो हम फॉर्मूला जानते है विभा अंतर बराबर से क्या होता है दोस्तो कार्य बटे आवेश बस दोस्तो इस फॉर्मूले में हम इसको मान को पूट कर देंगे तो हमारा अंसर निकलाएगा तो सबसे पहले देखें तो विवा अंतर बरावर से कार्य बटे आवेश तो ये क्या है दोस्तो कार्य यानि W वर्क बरावर से क्या हो जाएगा विवांतर बटे आवेश विवांतर गुनित आवेश हो जाएगा दोस्तों इसका इधर तिरियक गुना हो जाएगा तो ये कार्या बराबर से W बराबर से क्या आजाएगा दोस्तों विवांतर कितना विवांतर की जगा लिख देंगे दोस्तों 10 और जो आवेश है ये कितना है दोस्तों ये 5 कुलाम का है तो जो कारे निकल के आजाएगा दोस्तों ये 10 और 5 का जब मल्टिपार करेंगे दोस्तों ये आजाएगा 50 जूल कारे का मातरक जूल होता है दोस्तों इसलिए इसका जो आंसर आएगा दोस्तों वो आएगा 50 जून एक बार फिर से देख लेते हैं दोस्तों कि जो 5 कुलाम के आवेश को एक बिंदू से दूसरे बिंदू तक ले जाने में कितना कार्य करना पड़ेगा यदि दोनों बिंदों के बीच विवाउंतर 10 होल्ट है तो सबसे पहले देखो दोस्तों हमारे पास दिया क्या है हमारे को दिया है इसमें आवेश दिया है 5 कुलाम का जो विवाउंतर है दिया है ओ दिया है दोस्तों 10 होल्ट का और W कार्य बराबर से हमको यदि पता करना है और आवेश की जगव पाँच रंग इतर दछi दोनों का जब गुना करेंगे आ जाएगा 50 और यह दोसक्त क्या काय क्हार्य नंबर 3 से इसमें देख है कि 10 ओल्ट विभांतर वाले दो बंदों के बिच किया गया कारे यह 30 जूल है तो दोनों बंदों के बिच प्रवायत होने वाला आवेष होगा तो सबसे पहले देखते हैं इसमें हमरे पास is थ्या क्या और यानि क्या क्या गिवन है सबसे पहले देखो क्या होता है दोसveer तो विवांतर बराबर से कार्य वटे आवेश बस दोस्तो यही जो फॉर्मूला है इसमें हमको मान रखना है तो हमारा अंसर निकलाएगा विवांतर जो दिया है दोस्तो कितना दिया है 10 होल्ट कार्य कितना दिया है दोस्तो 30 जूल और आवेश जो हमको पता नहीं है दोस्तो जब हम Q को इधर तीरियक गुना करेंगे दोस्तो दिये Q आवेश इधर आ जाएगा दोस्तो यह आ जाएगा 30 वटे 10 इस 0 से 0 कैंसल हो जाएगा दोस्तो और जो आवेश निकल के आएगा हमारे पास Q आवेश जो निकल के आएगा दोस्तो यह आएगा 3 कुलाम का देखिए दोस्तो हमारे पास इस कोच्चन में क्या दिया है विवाउंतर दिया है कितना 10 होल्ट कार्य दिया है 30 जूल और आवेश हमको पता करना है तो विवाउंतर बराबर से कार्य बटे आवेश तो इसमें देखिए दोस्तो क्या हुता है विवाउंतर की जगा विवाउं अब देखो दोस्तो यह तो हो गए इसके बेसिक कुच्चन दोस्तो जो विभा अंतरकारियों और आवेश के विज्जो संबंद होता है दोस्तो वो बताते हैं यह दोस्तो एक सर्किट है इसमें जो दोस्तो यह जो दोस्तो बैटरी लगी है यह है दोस्तो 20 ओल्ट की इस बैटरी में दोस्तो यह है प्लस और यह है माइनस तो इस साइट जो विभाव अंतर है दोस्तो यह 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 जो है दोस्तो यह क्या है उच्च विभाव वाला सीरा है दोस्तो और इस साइट जो है दोस्तो यह क्या है निम निम्न विभव वाला सीरा है तो देखें दोस्तो होता क्या है कि जो इलेक्ट्रोन होता है दोस्तो इलेक्ट्रोन है दोस्तो इलेक्ट्रोन जो होता है इलेक्ट्रोन क्या करता है दोस्तो ये निम्न विभव से उच्च विभव की तरब जाता है और जो धारा होती है दोस्तो धारा आई यह धारा है दोस्तों यह धारा क्या होती है दोस्तों यह उच्च विभव से निम्न विभव की तरब जाएगी यानि दोस्तों जो इलेक्ट्रोन की दिशा होगी यह मानलो दोस्तों पूर्वा है और यह पस्चिम ये जो दोस्तो पूर्वा है और पस्चिम है अगर इलेक्ट्रोन जो है दोस्तो इलेक्ट्रोन कहा जा रहा है पूर्व से पस्चिम की तरफ तो धारा जो करंट बहेगा दोस्तो वो कहा बहेगा पस्चिम से पूर्वा की तरफ यानि कि जो इलेक्ट्रोन जिस दिशा में चलत अब दोस्तों देखिए इसमें विभावांतर कैसे निकालते हैं यह क्या है दोस्तों यह 10 विभावांतर यह पोजिटिव में और यह माइनस और यह जो निमन विभाव है दोस्तों यह कितना है दोस्तों यह माइनस और माइनस गुना हो जाएगा तो यह कितना हो जाएगा दो देखे दोस्तों इसमें क्या होता है कि जो उच्च विभव वाला सीरा है तो धारा क्या होती है दोस्तों कि धारा जो होती है उच्च विभव से निम्न विभव की तरफ बहती है लेकिन जो इलेक्ट्रोन होता है दोस्तों यह इलेक्ट्रोन है और दोस्तो ये धारा बराबर से क्या होता है दोस्तो धारा बराबर से होता है आवेश बटे समय धारा को दोस्तो आई लिखते हैं आवेश को Q लिखते हैं और समय के सेकंड के लिए S लिखते हैं दोस्तो, तो धारा बढ़ाबर से क्या हुता है दोस्तो आवेश ब्टे समय। और धारा धारा को काई में मापते हैं दोस्तों एंपियर में मापते हैं आवेश को कुलाम में मापते हैं और समय को सेकंड में मापते हैं यानि कि बात बोल जकते हैं दोस्तों एक एंपियर जो होता है एक कुलाम बटे एक सेकंड के बराबर होता है देखिए दोस्तो प्रश्ण नंबर 14 क्या दिया है दोस्तो हमारे पास कि यदि किसी परिभत में 5 एंपियर की धारा 2 मिनट तक प्रवाइद की जाये तो आवेश की मात्रा होगी यानि हमको इसमें आवेश पता करना है दोस्तो कि इतने कुलाम का आवेश होगा तो सबसे पहले देखिए दोस्तो यह क्या होता है दोस्तो धारा धारा बुरावर से क्या होता है दोस्तो आवेश बटे समय धारा बुरावर से क्या होता है दोस्तो आवेश बटे समय तो धारा काई में मापते हैं दोस्तों सेकंड में मापते हैं लेकिन हमारे पास यहां समय काई में दिया है दोस्तों यह दो मिनट दिया है तो इस दो मिनट को सेकंड में बदलने के लिए क्या करेंगे दो इन्टू साथ से गुना कर देंगे दोस्तों यह क्या हो जाएगा दोस्तों यह आ गया दोस्तों समय अब हमको इसमें निकालना है आवेश तो इसमें मान रख देंगे दोस्तों आई कितना है दोस्तों यह दिया है पांच एंपियर आवेश हमको पता नहीं है और समय जो दिया है दोस्तों यह दिया है 120 सेकंड तो इसमें क्या करेंगे दोस्तों इसका तीरि सबसे पहले देखें दारा बराबर से क्या होता है आवेश बटे तो इसमें हमारे पाँएंपर की यह जो दारा यूद्थ। पियर Q की जगा Q और समय की जगा 120 सेकंड जब इसका तीरियक गुना कर देंगे दोस्तों दिये निकल के आ जाएगा 600 कुलाम अब इसके बाद जो बात करेंगे दोस्तों हम वो करेंगे आवेश के क्वांटी करंद की तो आवेश का क्वांटी करंद क्या होता है दोस्तों यह देखेंगे हम आवेश का क्वांटी करंद इसमें दोस्तों क्या होता है क्यू बराबर से क्या होता है दोस्तों एन इह होता है क्यू क्या होता है दोस्तों आवेश और एन क्या होता है इसमें एन जो होता है दोस्तों यह होता है नंबर ओप इलेक्ट्रोन या नंबर ओप नंबर ओप रोटा या इलेक्ट्रोन की संख्या होती है N क्या होता है दोस्तों ये प्रोटोन या इलेक्ट्रोन की संख्या होती है और E क्या होता है दोस्तों E जो होता है एक इलेक्ट्रोन पर आवेश N क्या होता है दोस्तो N होता है number of proton या number of electron की संख्या और E क्या होता है दोस्तो एक electron पर आविश होता है तो आविश का quantity करन क्या होता है दोस्तो Q is equal to any अगर हमको पूछे दोस्तो कि एक कुलाम आविश में कितने electron होते है कि एक कुलाम आविश में कितने electron की संख्या होती है तो सबसे पहले देखिए दोस्तो यह दिया है हमारे पास Q कुलाम दिया है दोस्तो और यह number of electron है तो number of, हमको और E, वोले तो दोस्तो electron जो है दोस्तो चरज दोस्तो एक electron पर आविश कितना होता है अब देखो दोस्तो, हमको निकालना है दोस्तो क्या n, n निकालना है तो यह जो दोस्तो q है, n यहाँ आ जाएगा दोस्तो, और यह आ जाएगा q के नीचे, q बड़ावर इस q अपान में क्या होगा जाए दोस्तो 1.6 गुनित 10 की गात, माइनस 19 अब यह दोस्तों यहाँ दिया है दोस्तों पोइंट और यह यहाँ दिया है जोस्तों माइनस में दिया है दोस्तों यह माइनस वाला उपर चल जाएगा N बराबर से क्या हो जाएगा दोस्तों 10 की घात 19 हो जाएगा क्योंकि दोस्तो जब भी कोई संख्या की घात में अगर मायनस लगा होता है तो इसको उपर जायने पर प्लस हो जाती है तो यह हो जाएगा 10 की घात 19 और यह हो जाएगा 1.6 और फिर दोस्तो ये 10 की खात 19 और ये 1 point को हटाने के लिए दोस्तो उपर 10 बनाएंगे तो ये 10 हो जायेगा और ये क्या हो जायेगा दोस्तो 16 फिर दोस्तो यहां क्या हो जायेगा यहां हो जायेगा दोस्तो 10 की खात 20 और ये हो जायेगा 16 फिर दोस्तो इसको हम फिर से तोड़ देंगे तो यह हो जाएगा 10 की खाथ 2 और इंटू 10 की खाथ 18 यानि कि जो 10 की खाथ 20 है दोस्तो हमने इसको दो भागों में तोड़ दिया 10 की खाथ 2 और 10 की खाथ 18 में और यह हो जाएगा दोस्तो 16 फिर देखिए दोस्तों क्या होगा कि ये 10 की खाथ 2 बराबर से 10 हो जाएगा और ये 10 की खाथ 18 हो जाएगा ये 10 की खाथ जो क्या होगा जाए दोस्तों 18 अभी 16 से दोस्तो जब हिम सब को काटेंगे तो यह कट जाएगा दोस्तो 25 बार और यह कट जाएगा चार बार फिर काटेंगे दोस्तो इसको तो यह कटेगा दोस्तो 6 इकम 6 बच्चे कितने दोस्तो एक 6 दूने 8 और 6 यह जो कटेगा दोस्तो 6 दसमलो इसका जो आंसर निकल के आजाएगा दोस्तो 6 दसमलो 25 गुनित 10 की घात 18 कुलाम के ब्रावर 18 इलेक्ट्रोन आएगा दोस्तो